नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब, आप सब का स्वागत है मेरी नई यूट्यूब की वीडियो में, आज हम आपको बताएंगे जो मनी प्लांट है, चाइनिस मनी प्लांट के बारे में बताएंगे, तो बताते हैं, चलो, ठीक है, तो देखिये, ये है हमारा दोस्तों, सर्दियों का प्लांट है, इसके अंदर सर्दियों के मौसम के अंदर काफी संख्या में फूल आते हैं, यह पोटा जो है सर्दियों के अंदर ही उगाया जाता है और इसकी देख रेख भी बिल्कुल असान है, इसके अंदर जो फ्लावरिंग का टाइम है, फरवरी से लेके अ पूल भी दिखाते हैं थोड़े से इसके अंदर बर्ड आ रहे हैं इसके बड़े प्लांट को दिखाते हैं तो आईए चलते हैं बड़ा प्लांट दिखते हैं यह देखिए दोस्तों इसका यह बड़ा प्लांट है डेजी का जो की काफी स्वस्त है इसके अंदर आप देख प येलो कलर का होता है इसके फ्लावर को बहुत सारी मालाओं के अंदर यूज करा जाता है जैसे कि वर माला के अंदर शादी के टैम जैमाला जो यूज होती है इसके फ्लावर को यूज करा जाता है और बहुत सारे इसके हार भी बनाई जाते हैं जो मंदिर वगारा के अंदर हम इसके फ्लावर हैं जो उनसे पूरी तरीके से ब्लूम कर रहे हैं यह देखिए काफी सारे बर्ड आ रहे हैं आपको पिटुनिया के और भी फ्लावर दिखाते हैं यह देखिए दोस्तों जो इसमें पिटुनिया के और फ्लावर हैं यह कलर देखिए कितने सुंदर कलर हैं यह पिटुमिया का प्लांट है ये भी सर्दियों के सीजन में लगाया जाता है ये पूरी सर्दियों के अंदर काफी मात्रा में काफी संक्या में फूल देता है और इसकी बात करें तो ये अक्तूबर नॉम्बर के बीच में लगाया जाता है प्लांट और ये दिसंबर के बाद करनी शुरू कर देता है इस plant को पूरी धूप पसंद है मतलब इसको shed में नहीं रखना इसको खुली धूप में रखना है तो बने रही है मेरी वीडियो में आपको बताते हैं Chinese money plant के बारे में तो यह देखिए दोस्तों यह है हमारा Chinese money plant इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता लगाना बहुत शुब माना जाता है इस प्लांट की के बात करें तो यह बिलकुल ही नॉर्मल केर मांगता है इसको टाइमली पानी देना चाहिए और जो जिस गमले के अंदर लगा हुआ है उस गमले के अंदर से पानी की निकासी अच्छी होनी चाहिए तो आशा करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी इस वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद बाई बाई टेक केर